Hello friends, Bright E-Learning के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि आप बिजनेस रजिस्ट्रेशन जो कन्वर्ट होके अब संस्था रजिस्ट्रेशन के अंदर आ गया है, तो वो बिजनेस रजिस्ट्रेशन आप कैसे कर सकते हैं अपनी संस्था का, अपने बिजनेस का। इसके लिए बने रहिए वीडियो के अंत तक, step by step complete process देखेंगे। आप घर स्वयं भी अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल के अंदर लिखना है sanstha aadhar। sanstha aadhar लिखने के बाद यहाँ पे आपको एंटर प्रेस करना है और एंटर प्रेस करने के बाद जो फर्स्ट साइट दे रखी है यहाँ पे B R dot R A J dot N I C dot in वाले टैब पे क्लिक करना है, जिसमें sanstha aadhar registration लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ रजिस्ट्रेशन वाले टैब पे क्लिक करेंगे और अप्लाई वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। अप्लाई वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ चार ऑप्शन आ रहा है। पहला firm दे रखा है, फिर एनजीओ दे रखा है, फिर गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट। आप firm का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, एनजीओ का कर सकते हो, गवर्नमेंट संस्था है तो उसका कर सकते हो, और सेमी गवर्नमेंट अगर कुछ है तो उसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। हम यहाँ पे firm का रजिस्ट्रेशन करेंगे। आप अगर नॉर्मल हो तो firm का रजिस्ट्रेशन करना है, अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। इसके बाद डिक्लेरेशन दे रखा है, डिक्लेरेशन वाले टैब पे क्लिक करेंगे और डिक्लेरेशन वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ प्रोसीड वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो आगे की स्टेप ओपन होगी। नेक्स्ट यहाँ पे सबसे पहले मोबाइल नंबर लिखना है। मोबाइल नंबर लिखने के बाद यहाँ आपको मेल आईडी लिखनी है। मोबाइल नंबर और मेल आईडी लिखने के बाद यहाँ कैप्चा कोड लिखने लिख के वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। तो लिखते हैं हम डिटेल, और डिटेल लिखने के बाद यहाँ क्लिक करेंगे वेरीफाई पे। डिटेल हमने लिख दी है, हम यहाँ वेरीफाई वाले टैब पे क्लिक करते हैं। तो वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद जो मोबाइल नंबर और मेल आईडी दी गई है उस पर जाएगा ओटीपी, और वो ओटीपी आपको यहाँ फिल करना है। हमने ओटीपी फिल करके सबमिट वाले टैब पे क्लिक करना है। सबमिट वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ चार स्टेप में जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो दे रखा है, जिसमें फर्स्ट दे रखा है आइडेंटिफिकेशन पर्टिकुलर्स, जिसमें फर्स्ट स्टेट आ गया है। स्टेट आने के बाद यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। इसके बाद एरिया टाइप करना है, रूरल या अर्बन जो भी है, तो हमारे केस में अर्बन है, शहरी है। अगर ग्रामीण हो तो आपको रूरल सेलेक्ट करना है। इसके बाद तहसील सेलेक्ट करना है, तो हमने तहसील सेलेक्ट कर ली। तहसील सेलेक्ट करने के बाद यहाँ टाउन हमारे को दे रखा है, तो ग्रेटर जयपुर दे रखा है, वो सेलेक्ट कर ली। वार्ड नंबर, इसके बाद आईडी प्रूफ टाइप में आप आधार कार्ड, जन आधार और आईडी प्रूफ से कर सकते हो, लेकिन आप आधार कार्ड से करते हो तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है तुरंत अप्रूवल होगा, बाकी केस में अप्रूवल में टाइम लग सकता है। यहाँ पे आधार नंबर लिखेंगे और आधार नंबर लिखने के बाद यहाँ गेट ओटीपी वाले टैब पे क्लिक करेंगे। गेट ओटीपी वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ एंटर रिसीव ओटीपी हो गया। हमारे आधार कार्ड में जो नंबर दिए गए हैं उस पर ओटीपी गया, वो ओटीपी हम यहाँ लिखेंगे और ओटीपी लिखने के बाद वेरीफाई वाले टैब पे क्लिक करेंगे। तो हम करते हैं वेट, जैसे ही ओटीपी आता है ओटीपी लिख के यहाँ वेरीफाई वेरीफाई वाले टैब पे क्लिक कर देंगे।
ओटीपी रिसीव हो गया, हम वेरीफाई वाले टैब पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे आधार नंबर वेरीफाई सक्सेसफुली बता दिया। इसके बाद नेम आ गया, आपका नेम आधार कार्ड के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली आ जाएगा। इसके बाद डेजिग्नेशन दे रखा है, जिसमें आप प्रोप्राइटरशिप फर्म है, पार्टनरशिप है, इंडिविजुअल है, जो भी है, तो हम यहाँ प्रोप्राइटरशिप फर्म है। इसके बाद सिग्नेचर आपको सेलेक्ट करना है प्रोप्राइटर के, फोटो यहाँ पे आ जाएगी। कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक करना है। इसके बाद कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक करना है। कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक करने के बाद आगे की स्टेप आ गई। यहाँ पे name and address of institution, जिसमें फर्म का नेम और एड्रेस यहाँ पे लिखना है। सबसे पहले आता है यहाँ पे नेम, जो आपका फर्म नेम है, बिजनेस का नेम है, वो नेम आपको यहाँ पे लिखना है। नेम लिखने के बाद यहाँ पे आपको हाउस बिल्डिंग नंबर अगर कुछ है तो वो लिखना है। इसके बाद लैंड स्टेट वो लिखना है, मतलब एड्रेस की प्रोसेस है। दो कॉलम के अंदर आपको यहाँ पे एड्रेस लिखना है। डिस्ट्रिक्ट आपका ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुका है, बाकी एड्रेस आप यहाँ पे फिल करोगे। और ये फिल करने के बाद आपको यहाँ पे पिन कोड नंबर लिखने हैं, जो एरिया कोड है वो पिन कोड यहाँ पे आपको फिल करने हैं। इसके बाद टेलीफोन नंबर हो तो वो, अदरवाइज मोबाइल नंबर लिखेंगे। और मोबाइल नंबर लिखने के बाद यहाँ मेल आईडी लिखेंगे, जो मेल आईडी आप फर्म की बनाए हो या जो आपके पास मेल आईडी है पर्सनली, जो भी मेल आईडी है वो यहाँ पे आपको लिखना है। इसके बाद पैन नंबर लिखेंगे। मेल आईडी लिखने के बाद यहाँ हम लिखते हैं पैन नंबर, तो यहाँ पे हम लिख देंगे पैन नंबर। पैन नंबर यहाँ प्रोपराइटर की जो भी इंफॉर्मेशन आ रही है वो प्रोपराइटर की आ रही है, जो फर्म का मालिक है। इसके बाद अगर टैन नंबर है तो वो, जीएसटी नंबर है तो वो, हमारे केस में दोनों नहीं है, हम दोनों ब्लैंक छोड़ देंगे। इसके बाद बैंक डिटेल आती है, जिसमें अकाउंट नंबर आता है, बैंक का नेम आता है और branch name with city village. तो यहाँ हमने अकाउंट नंबर लिख दिया है, बैंक नेम हमने यहाँ सेलेक्ट कर दिया और जो ब्रांच नेम है वो हम यहाँ पे टाइप कर रहे हैं। ये करने के बाद whether head office is available, अगर मान लो आपके पास हेड ऑफिस अलग से अवेलेबल है तो आप यस करोगे, अदरवाइज नो करोगे। तो हमारे केस में हेड ऑफिस नहीं है तो हम नो कर देंगे। आप यस करोगे तो वहाँ के जो नंबर है, रजिस्ट्रेशन नंबर है आपको लिखने हैं, तो हमारे केस में नो है। इसके बाद कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस जो है हमारा इंस्टीट्यूट पहले से एड्रेस है, मतलब संस्था का जो एड्रेस है वो, तो सेकंड वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद थर्ड स्टेप पे दे रखा है इंस्टीट्यूशनल डिटेल्स। इसके बाद टाइप ऑफ एस्टेब्लिशमेंट दे रखा है, जिसमें आप किस माध्यम से हो, तो हमारे केस में with fix structure outside household दे रखा है, जिसमें शॉप फैक्ट्री ऑफिस वगैरह आती है, तो हम इसी कैटेगरी में आते हैं। Nature of operation of establishment, तो यहाँ पे सेलेक्ट करना है, हम परमानेंट है तो परमानेंट करेंगे। आप अगर मौसम के हिसाब से सीजनल हो तो वो आपको सेलेक्ट करना है, अदरवाइज आपको फर्स्ट ऑप्शन ही सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप किस कैटेगरी में डील करते हो, आप बिजनेसमैन हो तो किस चीज़ में, किस चीज़ का बिजनेस करते हो, सर्विस सेक्टर तो किस सेक्टर में सर्विस देते हो, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। हम एजुकेशन सेक्टर में हैं तो हमने एजुकेशन यहाँ से सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद ओनरशिप कोड में यहाँ पे हम प्रोप्राइटरशिप फर्म है, सिंगल मालिक जिस फर्म का होता है उसे प्रोप्राइटरशिप फर्म बोलते हैं, वो है। इसके बाद ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट 2015 हमारा क्या बिजनेस स्टार्ट किए थे तो हम यहाँ लिख देंगे। अगर नया बिजनेस हो तो आप नोट स्टार्ट करोगे। इसके बाद whether annual accounts are maintain, तो हम नो करेंगे क्योंकि अकाउंट्स मेंटेन नहीं करते। टोटल एक्सपेक्टेड वर्किंग नंबर, कितने लोग काम करते हैं उसमें ये लिखना है, और कितना इन्वेस्टमेंट आपने कर रखा है वो यहाँ पे लिखना है। इसके बाद मेजर सोर्सेज ऑफ फाइनेंस में आप लोन वगैरह लेकर के तो वो लेना, अदरवाइज सेल्फ फाइनेंस करना है। इसके बाद एनुअली टर्नओवर कितना है लास्ट ईयर का, अगर मान लो पहले का बिजनेस है तो लास्ट ईयर का कितना टर्नओवर वो लिखना है। इसके बाद यहाँ प्रोपराइटर का नेम और चेयरमैन की पर्सन एचओडी डिटेल जो है वो डिटेल आएगी। अगर आप इंडिविजुअल प्रोपराइटरशिप फर्म है तो आपका जो प्रोपराइटर है, मालिक है, ओनर है, उसी की डिटेल यहाँ पे आएगी। अगर आप कंपनी वगैरह हो तो वो उस केस में आपकी डिटेल यहाँ चेंज हो सकती है। इसके बाद एक्ट डिटेल यहाँ पे आपको लिखना है, जिसमें उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर अवेलेबल हो एमएसएमई के अंदर तो यस करेंगे और यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे। अगर रजिस्ट्रेशन नहीं हो तो आप उस केस में नो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ एक्ट नेम सेलेक्ट करेंगे तो हम शॉप एंड कॉमर्शियल एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर है और उसी के अंतर्गत आते हैं तो हम यहाँ पे वो सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपने कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करवा रखा तो भी आपको यही वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, shop and commercial establishment act. इसके बाद अगर रजिस्ट्रेशन नंबर है तो लिखेंगे, अदरवाइज नो रहने देंगे तो हम रहने देंगे। इसके बाद कैप्चा कोड लिखेंगे। कैप्चा कोड लिखने के बाद हम यहाँ सबमिट वाले टैब पे क्लिक करते हैं। सबमिट वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पूरी डिटेल एक बार प्रीव्यू यहाँ पे दिख गया, कंप्लीट प्रीव्यू आप यहाँ चेक कर सकते हैं। जो भी प्रीव्यू है, जो भी आपने इन्फॉर्मेशन ऐड की है वो, अगर इन्फॉर्मेशन में कुछ एडिट करना हो तो आपको बैक करना है, अदरवाइज फाइनल सबमिट करते हैं। तो हमारे केस में सब डिटेल से ही हम फाइनल सबमिट कर दिए और तो इस प्रकार हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली यहाँ पे कंप्लीट हो गया, जिसमें हमारा रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आ गया, SAN कार्ड आ गया, sanstha aadhar नंबर कार्ड, और इसको यहाँ पे डाउनलोड वाले टैब पे क्लिक करके डाउनलोड करेंगे। फिर एप्लीकेशन दे रखा है, एप्लीकेशन फॉर्म भी हम यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपना sanstha aadhar बना सकते हो, जो पहले बिजनेस रजिस्ट्रेशन के नाम से बनता था। 2024 के अंदर ये नया प्रोसेस है, इस प्रोसेस से आप अपना sanstha aadhar रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, bye bye.